हलो गाईस, तो कैसे हैं आप लोग अई हूप सब लोग अच्छे होंगे, तो आज जो मैं आपके लिए प्रॉपटी लेकर के आया हूँ, यह प्रॉपटी जैपूर के बहुत अच्छी लोकेशन पर लोकेशन पर लोकेटड है, जो कि पांचा वाला है, जिसे के आप जानते होंगे, और कॉलोनी के बात करूं, तो कॉलोनी के नाम होने वाला है, फ्रेंड्स कोलोनी, आज जो मैं आपको प्रॉपटी दिखाने जा रहा हूँ, यह प्रॉपटी बहुत बढ़िया और खूपपपटी होने वाली है, जो कि 3 बेच के होने वाली है, स्कॉर फीट एरी के तो 1300 स्कॉर फीट एरी के अंदर यह प्रॉपटी बनी हुई है, पानी की सुविदा है, सिवरिज की सुविदा है, साथ ही रूफटॉप पे आपको यहाँ पर गार्डन भी डवलप करके दिया जा रहा है, प्रॉपटी जो आपका लोन हो जाएगा, प्रॉपटी पे लग आप देखने के कोशिश करेंगे, तो यहाँ पर आपको मिल जाता है इसका लिविंग इरिया, जहाँ पर आपको सोफा वगेरा अरेंज करके दिया गया है, यह जो प्रॉपटी में आपको दिखा रहा हूँ, यह एक 3BHK का फ्लैट होने वाला है, जो कि अपने जैपु शह और क्या कुछ मिल जाता है, तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से LED पैनल आपको दिया गया है, जहाँ पर अपना बड़े से बड़ा LED इसली इंस्टॉल कर पाएंगे आप, अगर हॉल के मैं साइज की बात करूं, तो हॉल का जो साइज है यहाँ पर आपको मिल जाता है, वो मि आपको ट्यूर कराऊंगा इसके किचिन का, रूम्स का और साथ ही इसके जो है बात रूम्स का, तो चलिए देख लेते हैं फ्रंट टेलिवेशन, तो अब हम लोग आगे हैं इसके फ्रंट टेलिवेशन की और जैसे कि आप सामने की तरफ देखी रहें कि फ्रंट साथी बिल्डिंग के इंदर आपको मिल जाता है यहां पर लिफ्ट के प्र प्रविजन भी बहु भी मैं आपको दिखाऊंगा और पानी के लिए मैं को बता तूंकि यहां पर बोर बेल अपको दिया गया देखिए को इस तरहिए बड़ा इस पेस आपको मिल रहा है जहां कि इस तरफ आपको दिया गया है कुछ इस तरीके से यह देखे लिफ का प्रोवीजन आपको मिल रहा है यह स्टेल मिल रही है जो कि इसके फर्स सेगें थर्ड एंड इसके टॉप लोड तक आपको लेकर के जाती है तो यह तो मैंने आपको दिखाया इसका पाकिंग का स्पेस साथ ही यहां पर लिफ का प्रोवीजन अब अपने इसका फ्रेंट एलिवेशन अब मैं आपको दिखा देता हूं यहां पर इसका किचन का साइज जो है काफी स्पेशिस साइज में आपको मिल रहा है जहां पर आपको कांटर टॉप ग्रिनाइट के वर्क के साथ में हैं और प्रॉपर सुनलाइट वेंटिलेशन होगा और साथ ही नीचे की साइड में प्रॉपर के साइड में प्रॉपर डॉपर हिंद वेर के आपको चिम्नी लगा करके दी जा रही है जितनी भी फिटिंग्स है वह सारी ब्रेंडड़ है यहां पर आप देखे कुछ इस तरीके से यह सिंख एरिया है इस साइड में रखने का स्पेस आपको मिल जाता है जहां पर आपका फ्रिज इजली इंस्टॉल हो जाएगा इस तरफ देखेंगे तो यह आ जाता है इसका कॉमन वाथरूं यहां पर देख रही है और वेस्टन शीट लगा करकर दी गई है वेंटिलेश कुछ इस तरीके से आपको water or है सामने की तरफ में आप बैड देख लीजे बैड का साइज भी काफी spacious आपको बड़िया साइज है और साथ ही आपको पीछे कुशन वर्क भी प्यारा है उपर की साइड में साइज है इसका चालीस लाक रुपे और चालीस लाक रुपे में आपको यह प्रॉपरी मिल जाती है तीन बैड एक सोफा सेट साथ ही आपको यहां पर देखिए कुछ इस तरीके से डाइनिंग टेबल एलेडी पैनल और आपको फुली मॉडूल कि दिया जा रहा है यहां पर यह साथ हो आपको साइज में आपको सपेशार सइज के बात करूं तो लग बग को 612 15 और 11 11 ऐसे साइजह को मिल की यहां पर deputy सरी है है उपर के साइट में आपको फोल सलिंग का वर्क है एसी का सेपरेट पॉइंट यहां पर भी आपको विंडो दी गई है वहां पर आपको बातरूम दिया गया है जहां पर आपको वेस्टन शीट लगा करके दी गई है प्रॉपर्टी का प्राइज होने वाला है चालिस लाग रुपए पांचा वाला जैपो शहर के बहुत अच्छी लोकेशन है वहां पर फ्रेंट्स कोलोनी के नाम से करोनी होने वाली है वहां पर यह प्रॉपर्टी लोकेट है जैसे कि आपने देखा इसका फ्रेंट एलेवेशन और साथी पार्किंग का स्पेस काफी ब जब्धन है आपको पूंड़ेवेरिया जैसे कि चौदरी अपन इन्डियन अक्यडमी इसकूल यहां से बहुत ही पासमें है यहां से आपको दिखाँगा भी कफी सारे बच्चे आपको जाते वह दिखाई देंगे यह बालकिनिका स्पेस है और यहां पर देखेंगे उपन जैसे कि में आपको दिखाया की गेटे टाउंशीप यहां पर आपको मल जाती है यह पुरी आसपास की का सराउंडिंग अरिया है बहुत ही प्यारी खुप्स्फरसी प्रॉपर्टी जो कि मैंने आज आपको दिखाई 30-00 स्कौरूर फीट लगबग लगबग 30-00 स्कौरूर फीट एक इंदर बनी वही है और प्राइस के अगर होने वाला है 40-40,000 रुपए जो यह को अगर पर दो ही फ्लाट है या पिर आप यह ले भी आपको प्रफरर वह आप जो है यहाँ ले सकते हैं बिल्डिग यहां पर टोटल थोने वाले हैं आसपास में आपको अपको भला है टो सब कुछ आपको नेरस मिल जाता है तो आज दिखाई आपको एक प्रॉपडि जो की तेरह सो स्क्वार फिट एरी के अंदर है चालिश पर्षेंट लोनेबल है 51,000 रुपे दे करके इसे बुक करवा सकते हैं और बाकी का आपका लून हो जाए का लून से रिलेमेंट को इस समस्या नहीं आएगी अगर आप चाहते हैं जैपू शहर के अंदर एक अच्छी प्रॉपर्टी लेना तो कॉल कीजिए नमबर नीचे डि जैहिन पने मातरम